हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टो ग्लोबल उनलाइन उनिवर्सिटी चैनल प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब दी चैनल और लिए तो फ्रेंट्स हमने लास्ट टाइम कुछ पॉइंड ग्रूप पढ़ लिया थी अब हम पॉइंड ग्रूप स्टार्ट करते हैं कुछ और इसमा ठीक बैक एंड सब्सक्राइब ग्रूप से अप्लेश पीजेवशलम ही तो मा प्लेश टो एक जनीस का यह सीमिट्री है रहे हैं तो शीमें इतना इसमें इतना फ़रक होता है जो sigma d होता है friends कि वह दो c2s से होकर गुजरता है ठीक है और इसमें क्या होगी और इसमें इतनीटिटी है हर मोली क्यों नहीं होती है यह इसको d and point group होगया अब इसका operation होगा तो इसमें क्या होगा foreign operation होगा ठीक है फ्रेंस जो इसके आपके operation होगा वो foreign होगा ठीक तो जैसे example लेता हूं मैं आपका example है ऐलीन का तो ऐलीन में क्या होती है D2D point group होता है ठीक है फ्रेंस तो D2D का मतलब होगया C2 होगी ऐलीन में, ऐलीन में C2 होगी, plus 2C2 होगी ठीक है फ्रेंस प्लस 2 सिगमा डी होगा प्लस आइडेंटिती होगा ठीक है फ्रेंस और एक बात ध्यान रखने वाली बात है इसके जो operation होते हो, foreign operation होगा ठीक है फ्रेंस तो अगर 4N की बात करते हैं अगर मैंने एलीन का example लिए फ्रेंस तो D2D का मतलब होगया 4N, मतलब N क्या होगया, नमबर ओफ ये, तो कितने operation होगे, 8 operation होगी थीक है फ्रेंस तो 8 operation देखते हैं, तो C2D प्लस 2C2प्लस 2SigmaD प्लस IDenti तो C2 का मतलब होगया, आपका 1 होगया, क्यों नबाइ 2 करते हैं, ठीक हाँ, 2C2 का मतलब होगया , 1 Intu 2 तो 2 होगया तो इसमें क्या करते हैं आपको एक बात ध्यान देनी है नोट लिखना है आपको कि जब हम D&D पॉरेंट गुरुप निगालते हैं तो उसके लिए we will try S2N operation तो D2D का मतलब हो गया आपको क्या करा होगे S2N operation try करोगे तो इसका क्या हो जाएगा S4 का क्या करते हैं जब S अगर में even होती है तो N by 2 करते हैं तो इसका गयता है 4 by 2 2 हो जाएगा 2 हो जाएगा तो अगर इनको मैं count करता है तो 2 charge है और 2 8 मतलब इसका हमारा operation कितना हो गया 8 त तो D2D point group हो गया एलीन का होता है एलीन में D2D point group होता है और Stagger D3D होती है इसमें क्या होता है Nc2 आप क्या C3 होगा plus 3c2 होगा plus 3 sigma D होगा plus क्या हो जाएगा S6 हो जाएगा तो यह हो गया बस आपको एक बात ध्यान देनी अगर कोई Eclipse structure है जैसे आपकी Eclipse ferocene होगी Eclipse chromocene होगा तो उसमें क्या होगा DnH point group होगा ठीक है फ्रेंट से बड़े ध्यान से देखना है आपको कोई Eclipse structure है आपकी तो उसमें DnH point group होगा इसे एक्जामपल ले गया मैंने CH4 ठीक है फ्रेंट्स तो इसका क्या होगा फॉर्मुला देख लेते हैं तो फॉर्मुला क्या होगा टेट्राइटल में 4C3 प्रस 3 आपका 4C3 होगा प्लस 3C2 होगा 3S4 होगा ठीक है फ्रेंट्स 6Sd होगा और identity होगा ठीक है फ्रेंट्स 3S4 6Sd plus identity ठीक है फ्रेंट्स तो इसका एक्जामपल वही चहेता सा एक्जामपल मिथेन होगया CS4 का molecule होगया ठीक है फ्रेंट्स और इसके number of operations यह आपको याद रखने ह है कि टेट्राइडल में 24 number of operations होते हैं ठीक है फ्रेंट्स अगर number of operations की बात करते हैं तो operation देखते हैं आपका यह C3 है तो C3 मतलब और और गया N-1 कितना हो जाएगा दो तो 2 x 4 8 हो गया ठीक है अब इसमें देखते हैं एन बाइटू करेंगे यह even है तो इन बाइटू करेंगे प्लस 3 हो गया ठीक है एस फॉध और गआटू दो तिया 6 हो जाएगा ठीक है फ्रेंट्स यह सिग्मा है प्लेन का लगया identity होते है च्छे बारा बारो आर्ट बीस और तीन तेईस और एक शोवीस ठीक है तो अगला पॉइंट ग्रूप आता है ठीक है अगला पॉइंट ग्रूप हमने देख लिए अगला पॉइंट ग्रूप क्या आता है फ्रेंट्स आपका S2N पॉइंट ग्रूप में क्या होता है फ्रें थिकहरो फ्रेंटस तो एक सथाइब्स एक्जाम्पल है वी उएच का होल्कवर में आपका एक्ष्ञ तो एसुए ज्यूमै परिछन प्रेंटरी होगी प्लस सी नौटअ इसलिए S4 हो गया छिक हम यह अपका ऐस दोन पॉर नोगम और av Stephen अब नेक्स्टाइज न क्या होता है थो सीजंग आपका cn में आपका आता है cn plus identity तो cn होगा कोई जैसे cn point group में तो friends इसमें यही अंतर होता है कि आपका कोई plane नहीं होता जो cn point group होता है और s2n point group में कोई plane नहीं होगा ओकर तो cn point group में क्या क्या होगा इसका formula होगा cn plus identity ठीक है friends तो अगर numbers of operations की बात करते हैं तो cn अगर कोई access of symmetry हो तो इस n-1 करते हैं प्लस identity का 1 तो कितने operations हो जाएंगे n operations हो जाएंगे तो कोई c2 है तो यह क्या होगी हो गया हो जाएगा हमारा आपका स्ट्रक्चर होता है तो उसमें c2 पॉइंट गुरूप होता है तो एक तो c2 होगी अब यह वाली c2 हो जाएगी तो इसमें कोई प्लेम नहीं होगा तो यह एक ऐसे है तो यह दूसरा है ठीक है अगर c3 की बात करता हो तो उसमें क्या होगा c3 प्लस identity होगा तो c3 में भी पॉइंट है आपका number of operations 3 आ जाएंगे ठीक है फ्रेंट्स और इसका example होता है tilted PPS3 नहीं ट्राइफिनाइल फॉस्पीन की जो रिंग होती हो एक्चुली में tilted होती है इसलिए उसमें क्या point group होता है c3 ठीक है तो c3 हो गया अब next point group की बात करते हैं dn point group ने क्या होता है cn होता है प्लस nc2 होते है प्लस identity होता है ठीक है फ्रेंट्स बढ़ dn cn और sn वस इसमें एक ही खास्यत है कि कि इसमें कोई भी plane नहीं होता ठीक है फ्रेंट नहीं फ्रेंट ग्रॉक में क्या होगा cn प्लस nc2 प्लस identity ठीक है friends और identity तो इसमें operations वही होते हैं जो dn point group में अब आपको operations ध्यान रखने हैं कि dn point group में क्या होता है operations 2n हो जाते हैं वगर d2 है तो उसमें कितने हो जाएंगे 4 operations हो जाएंगे अब जैसे यहां से भी देखे लेते हैं ठीक है friends तो इसका dn point group का example है आपक twisted board का example है d2 इसमें क्या होती है d2 point group होता है c2 होती है plus 2c2 होती है plus identity होती है ठीक हो और d3 का example एक बहुत common example है m यानि metal है a का whole thrice यह d3 का example है ठीक हो इसमें क्या होगा 1c3 होगा plus 3c2 होगा plus identity यानि metal m a a का whole thrice और जो a है वही आपका d3 point group हो गया twisted board का d2 example d2 point group हो गया ठीक है friends अब दो point group और आते हैं जिनका मैंने आपसे discussion नहीं करा है पहला point group आता है आपका c infinite v ठीक है friends यह c infinite v यह polar compounds में लगता है ठीक है friends जैसे hcl, hdr और आपका h iu ठीक है friends तो इसमें क्या होता है c infinite और infinite number of planes आते हैं plus identity होती है ठीक है friends तो जो polar groups में लगता है उसमें c infinite v होती है और दूसरा point group आता है friends आपका जो होता है d infinite h तो यह क्या होता है friends यह आपका non polar compounds में लगता है और जो linear होते हैं जैसे h2, cl2, h2, cl2, br2 इसमें d infinite h point group होता है ठीक है friends तो point group लगबग सारे खतम हो चुग है मैंने सारे point group आपको complete करा चु ठीक है friends तो पहला question है net में आया होगा है the molecule having s4 symmetry तो हमें यह बताना है कि किस molecule में s4 symmetry होगी ठीक है friends तो ethylene की बात करता हूँ अगरना ethylene की बात करता हो तो friends यह होगा यह कुछ ethylene का ऐसे example होगा तो friends इसमें क्या होगा एक c2 सामने से जारी है एक यहां से जारी है एक यहा जाएगा ठीक है friends अगर बेंजीन की बात करता हूँ तो बेंजीन एक प्लेनर molecule है उसमें आपका 1c6 होती है प्लस 6c2 होती है तो उसका point group क्या हो जाएगा friends D6 हो जाएगा ठीक है friends अगर 1 2 1 3 butadine की बात करता हूँ में तो friends 1 3 butadine का structure कुछ इस टाइप से होता है यह आपका 1 3 butadine हो गया ठीक हो फ्रेंट्स तो इसमें क्या होगी friends आपका यह एक c2 जाएगी एक c2 होगा और आपका इसी के parallel plane हो जाएगा तो इसमें क्या हो जाएगी c2 v point group हो जाएगा अगर एलीन की बात करते हैं तो एलीन में प्लस आइडेंटिटी प्लस S4 क्योंकि इसमें हम S2N operations ट्राइग करते हैं तो इसका क्या answer होगी friends एलीन तो इसका option B correct हो जाएगा ठीक है अब next question में आएगा है the compound N2F2 अब N2F2 में बताना है have two isomar उसके दो isomar है friends the correct of the following इनिमें से कॉन सा correct होगा ठीक है friends तो पहला example है पह अब बहुत है सिग्मा एच प्लें की पर्पेंडूलर प्लें है और यह कहना एक का सिग्मा एच होगा और दूसरे में दूसरे में सिग्मा भी होगा और इन में से कोई नहीं होगा अब देखते है friends तो N2F2 के अगर मैं बात करता हूं तो उसका कुछ इस टाइप से structure होता ह इसके सिस्फर्म होती है और एक ट्रांसफर्म होती है ठीक है friends तो अगर मैं देखता हूं friends अगर मैं इसके सिस्फर्म देखता हूं तो इसमें एक C2 हो जाएगी और यह पर्पेंड अब यह पैरलल प्लें हो जाएगा तो इसमें कुन सा हो गया सिग्मा भी प्लें हो गया अ तक क्या हो जाएगा इसमें सामने से जाएगी ओर इसके परपेंडिबिलर लेकल उजाएगा और दूसरे में क्या हो जाएगा इसका सिसफोर्म होती और दूसरी ट्रांसफोर्म होती है सिस्पोर्म इसके सिग्मा भी कंटेन करती है और प्रांसफॉर्म सिग्मा एच कंटेन करती है ठीक अब नेक्स्ट वोश्चन आता है अब यह भी नेट में आया हुआ आप यह कह रहा है कि आपको कौन सा पॉइंट गूरुप मिलेगा जब आप सिमेट्री ओपरेशन सिग्मा आपको बताया था कि जो सीफोर में अगर मैं सीफोर में सिग्मा एच काउंट करूं और आइडेंटिटी हर मोलिकूल में होती है तो क्या बन जाएगा फ्रेंस क्या पॉइंट गूरूप बन जाएगा सीफोर एच ठीक होगे फ्रेंस ना तो एसफोर बनेगा ना डीटुएज बनेगा ना डीफोर तो क्या हो जाएगा फ्रेंस इसका अंसर सीफोर एच ओके फ्रेंस तो यह कुछ एपॉइंट गूरूप के बेसिस बे कुछ कोश्चन से वहने सौल कर आए हूँ है अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना फ्रेंस ठीक है फ्रेंस तो थैंक यू पर वचिंग और निस वीडियो